अगर आपको अगर इतना ही प्यार मोहब्बत है तो देश से प्यार कीजिए, देश से प्यार कीजिए, भारत माँ से प्यार कीजिए, जैसे वीर अब्दुल हमीद किए। और देख सकते हैं उनके बगल में उनकी पत्नी का लगा हुआ है, वहाँ पे तस्वीर बना हुआ है, और वो ये साफ दर्शाता है कि जिस तरह अपने पत्नी से प्यार करते थे और उतना ज़्यादा अपने भारत माँ से भी प्यार करते थे।
बाबू सोना सो, सोना मोना टोना के चक्कर में आप लोग ना पड़िए और जो है कि वीर अब्दुल हमीद की तरह बनिए, अपने देश के लिए कुछ करिए ताकि हमारा देश आगे जाए, हमारे देश का नाम आगे बढ़े।
भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था तो सबसे आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिए थे और आठ टैंकों को, पाकिस्तान के आठ टैंक था तो इसको उड़ाते हुए और अपने न जाने छिहत्तर गोली अपने शरीर पर खाकर और देश का इज्जत बचाए।
आए दिन देख रहे हैं कि प्रेम प्रसंग की घटनाएं हो रही हैं। लोग जो युवा हैं आज के डेट में प्यार में मतलब एकदम बेतहाशा पागल हो गए हैं।
तमाम हमारे भारत देश के लोग हैं जो कि बाबू सोना चोना मोना के चक्कर में, लव जिहाद के चक्कर में पड़ जाते हैं, उनसे इनसे कुछ उन लोगों को सीखना चाहिए कि नहीं? अब्दुल हमीद साहब से उनको कुछ सीखना चाहिए कि नहीं?
आज के अब्दुल लोग क्या सोच रहे हैं, अपने देश की बेटियों को बांटने में लगे हुए हैं और ना जाने क्या क्या कर रहे हैं। लेकिन देखिए अपने भारत के इतिहास में अब्दुल कैसे थे जो देश के लिए मर मिटते थे।
सब बाबा जब वो शहीद हो गए थे और यहाँ पे जो है कि आ, उनका पार्थिव शरीर गांव में लाया गया था?
नहीं, जी नहीं।
नहीं लाया गया था। हमारे देश के जवान, हमारे देश के वीर जवान वीर अब्दुल हमीद जो है किसी इसी गाड़ी से, इसी गाड़ी से जो कि बम चलाते थे, बारूद चलाते थे, दुश्मनों पे बम बारूद गोले बरसाते थे वीर अब्दुल हमीद। अभी हम गाजीपुर जिले के धामूपुर गांव में हैं और अभी आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे सामने प्रतिमा किसकी है, तो थोड़ा जूम करके आप दिखा दीजिए कि वीर अब्दुल हमीद की जो है कि ये प्रतिमा है और बगल में जो है कि उनकी पत्नी है। और इनके बारे में कोई ऐसा शख्स नहीं होगा, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो वीर अब्दुल हमीद के बारे में जानता नहीं होगा और उनके बारे में सुना नहीं होगा और कहीं पढ़ा नहीं होगा। इन्होंने इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आप लोगों को हम दे देते हैं कि इनका जन्म जो है कि उन्नीस सौ तैंतीस में यहीं इसी गांव धामूपुर, गाजीपुर जिले के धामूपुर गांव में हुआ था उन्नीस सौ तैंतीस में। और इन्होंने उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की लड़ाई लड़ी थी और उन्नीस सौ पैंसठ में आप लोगों को हम बता दें कि इन्होंने भारत और पाकिस्तान की लड़ाई लड़ी थी और उसी लड़ाई में जो है कि ये शहीद हो जाते हैं। और इनके नाम पे इनके गांव के बाहर जो है कि इनके नाम पे ये पार्क बनाया गया है और इस पार्क में जो है कि बहुत सारे लोग जो है कि बहुत सारे टूरिस्ट जो है कि टूर करने आते हैं और यहाँ पे घूमने आते हैं, देखने आते हैं, यहाँ पे इनका गांव देखने आते हैं, ये पार्क देखने आते हैं, सारा कुछ देखने आते हैं। तो इनके बारे में ये कुछ बातें हमने आपको बताई। और वहीं उन्नीस सौ पैंसठ की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद ने कई टैंकें भी दुश्मनों को मार के उड़ाई थी और पाकिस्तान से लड़ाई हुआ था तो पाकिस्तान के कई टैंकों को, कई बारूद वाली उनकी टैंकें थी जो कि उनको मार के ये जो निरस्त करके उनको कमजोर किए थे। और आप लोगों को बता दें, एक बार देख सकते हैं आप लोग कि ये प्रतिमा है वीर अब्दुल हमीद का और ये जो है कि उनकी पत्नी है। अच्छा, आप वीर अब्दुल हमीद का आप एक युवा है, कैसे देखते हैं उनको?
बिल्कुल हमारे लिए आइकन है और पूरे देश के युवाओं के लिए ये आइकन है और आइकन मानना चाहिए। भारत के सर्वोच्च सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया है और ये माँ भारती के वीर सपूत वीर अब्दुल हमीद जी हैं, जिनके धरती पर अभी हम मौजूद है। और देखिए ना कितना गर्व का बात है कि एक वीर अब्दुल हमीद की वजह से पूरे गांव का कितना सर्वोच्च विकास हुआ है। गांव में रोड का जाल बिछा हुआ है। बाकी सरकार से आग्रह है कि एक बार पुनः ध्यान दिया जाए। पहले 2017 में ध्यान दिया गया, डॉक्टर जनरल बिपिन रावत के द्वारा इसका उद्घाटन भी उद्घाटन भी किया गया, लेकिन एक बार इसका और उद्धान हो जाए और इसमें कुछ रोजगार का स्थापना कर दिया जाए, रोजगार का रोजगार के बारे में सोच दिया जाए, तो शायद गांव के तमाम लोगों का विकास हो जाएगा, इनके घर के कुछ लोगों को रोजगार मिल जाएगा यहाँ पे। क्या बाबा सही बात है ना? और देखिए आज के अब्दुल लोग कहाँ गुम गुम हो गए हैं। आज के अब्दुल लोग क्या सोच रहे हैं, अपने देश की बेटियों को बांटने में लगे हुए हैं और ना जाने क्या क्या कर रहे हैं। लेकिन देखिए अपने भारत के इतिहास में अब्दुल कैसे थे जो देश के लिए मर मिटते थे। समझिए कि सैकड़ों दुश्मन इनके ऊपर वार कर रहे हैं और ये सिर्फ ये समझ रहे हैं कि जो हमारे सामने है वो दुश्मन है। दुश्मन के ऊपर इतने बहादुरी से वार करते हैं कि इनके ऊपर इनके शरीर का इनके शरीर का छल्ली उड़ जाता है, मतलब टुकड़ों टुकड़ों में बट जाता है, लेकिन फिर भी इनके अंदर इतना सुर समाया हुआ होता है अपने देश के लिए, अपने देश के लिए इतना समर्पित रहते हैं कि फिर भी ये अपने टैंकर से गोली दागते रहते हैं, दागते रहते हैं, जब तक इनकी जान नहीं चली जाती है, जब तक ये छितिर बितिर नहीं हो जाते अपने टैंक से, तब तक ये लड़ते रहते हैं। तो ये है वीर अब्दुल हमीद, ये हमारे लिए हमेशा आइकन थे और हमेशा आइकन रहेंगे।
आप लोगों को बता दें कि एक बार देख लीजिए, इधर प्रतिमा की ओर दिखा दीजिए। और जितने सारे लोग हैं कि हिंदू मुसलमान करते हैं और हिंदू मुसलमान में फंसे हुए हैं आज भी, उनको कुछ जो है कि वीर अब्दुल हमीद से सीखना चाहिए, सबक लेना चाहिए कि एक ये भी जो है कि वीर अब्दुल हमीद कहे जाते हैं, ये जो है कि ये भी एक मुसलमान ऐसे व्यक्ति थे जो कि परम वीर चक्र से नवाजे गए हैं। और ये जो ऐसे व्यक्ति थे इनको जो है कि देश में एक स्थान दिया जाता है। और आजकल के जो अब्दुल होते हैं वो तो आज लड़कियों को तो क्या क्या करने के चक्कर में ही पड़े हुए हैं, तो वो लोग जो है कि लव जिहाद करने के चक्कर में ही पड़े हुए हैं। तो जितने सारे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो लव जिहाद से थोड़ा दूरी बनाइए और देश के लिए कुछ करिए और हिंदू मुसलमान आप, में आप लोग ना फंसिए। अच्छा, आप यहीं के निवासी हैं?
हाँ।
क्या नाम पड़ेगा?
हिमांशु यादव।
अच्छा, वीर अब्दुल हमीद के बारे में क्या सोचते हैं आप लोग, कैसे देखते हैं? इन्हीं के गांव के हैं, कैसे देखते हैं?
हम लोग सर तो हमेशा इधर ही रहते हैं, हम लोग का तो गांव का हूँ हम लोग।
हम्म, गांव के हुए।
हाँ।
अच्छा, इनको जो है कि अपना आइकॉन मानते हैं आप लोग, इनकी तरह कार्य करने का प्रयास आप लोग करते हैं, देश के लिए कुछ करने का प्रयास आप लोग करते हैं?
अब हम लोग क्या बताएं अब।
अब आप लोगों को करना है तो आप लोग ही ना बताएंगे।
अब बाबा से पूछिए, लोग पुराने लोग बताएं, हम लोग तो अभी।
देखिए, इनसे हम पूछने का प्रयास करेंगे। क्या नाम होगा आपका?
मोहम्मद रेहान।
मोहम्मद रेहान आपका नाम होगा।
जी, मोहम्मद रेहान इदरीसी।
अच्छा, आप वीर अब्दुल हमीद के बारे में क्या सोचते हैं मोहम्मद रेहान इदरीसी जी?
देखिए, धर्म से इसको ना जोड़ा जाए क्योंकि वीर अब्दुल हमीद जो थे भारत के लिए और देश के लिए एक गर्व है और हमेशा माने जाते हैं, क्योंकि जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था तो सबसे आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिए थे और आठ टैंकों को पाकिस्तान के आठ टैंक था तो इसको उड़ाते हुए और अपने न जाने छिहत्तर गोली अपने शरीर पर खाकर और देश का इज़्ज़त बचाए।
अच्छा ये बताइए कि जितने सारे लोग हैं, हिंदू मुसलमान का बात नहीं है, लेकिन जितने सारे लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं या तमाम हमारे भारत देश के लोग हैं जो कि बाबू सोना चोना मोना के चक्कर में, लव जिहाद के चक्कर में पड़ जाते हैं, उनसे इनसे कुछ उन लोगों को सीखना चाहिए कि नहीं? अब्दुल हमीद साहब से उनको कुछ सीखना चाहिए कि नहीं?
अब्दुल हमीद साहब से एकदम सीखना चाहिए, सीखने वाले चीज़ है। इनसे अगर देखा जाए तो आप पूरा अपने जवानी से लेकर बुढ़ापा तक इनसे सीखना चाहिए। सीख
आइए ना, हम आपको हाँ,
आप सीखते हैं कुछ?
देखिए अब्दुल हमीद ये है कि अगर आपको अगर इतना ही प्यार मोहब्बत है तो देश से प्यार कीजिए,
हम आपको एक चीज बताते हैं।
हाँ।
देश से प्यार कीजिए, भारत माँ से प्यार कीजिए, जैसे वीर अब्दुल हमीद किए। और देख सकते हैं उनके बगल में उनकी पत्नी का लगा हुआ है, वहाँ पे तस्वीर बना हुआ है और वो ये साफ दर्शाता है कि जिस तरह अपने पत्नी से प्यार करते थे और उतना ज़्यादा अपने भारत माँ से भी प्यार करते थे। और आज देख सकते हैं कि भारत माँ का then है और जाकर बॉर्डर पे ऐसा लड़ाई लड़े कि आज देख सकते हैं कि गाजीपुर के धामपुर धामपुरी गांव है कि देख सकते हैं कि पूरा सुंदरीकरण हो गया है और आगे विकास भी होगा इस गाँव।
क्या बोलना चाहते हैं?
पूरा पूरा भारत इन पे गर्व करता है और कहीं ना कहीं धामूपुर को धामूपुर को ये स्वर्ग बना चुके हैं वीर अब्दुल हमीद। और बस हम, आप पत्रकार हैं, प्रत्येक दिन आप न्यूज कवरेज करते हैं ग्राउंड जीरो पे उतर के देख के, और आए दिन देख रहे हैं कि प्रेम प्रसंग की घटनाएं हो रही हैं। लोग जो युवा हैं आज के डेट में प्यार में मतलब एकदम बेतहाशा पागल हो गए हैं। आए दिन किसी ना किसी का मर्डर और पता नहीं क्या क्या होता रहता है। तो उन लोगों के लिए एक संदेश देना चाहेंगे आपके वीडियो के माध्यम से। आप वीडियो में आप दिखाए भी कि अरे जगो, उठो और लग जाओ, देखो क्या कहाँ अपना देश था और कहाँ जा रहा है। अपने देश के लिए बलिदान हो जाओ, अपने माँ के लिए बलिदान हो जाओ। ऐसा काम करो कि तुम्हारे पिताजी का जो सीना है वो चौड़ा हो जाए, शान से चौड़ा हो जाए और कहे देखिए अब बाबा कितना चौड़ा हो रहा है, छाती एकदम इनका चौड़ा हो गया है। करे हमारे गांव के थे, हमारे मित्र थे, एकदम निशानेबाज थे, चिड़िया बैठी रहती थी तो उसको उड़ा के उस पर निशाना लगाते थे। ये कितना गर्व का बात है। तो आज के युवाओं को हमारा संदेश है कि उठिए और गर्व से अपने देश के लिए समर्पित हो जाइए, बाकी कुछ अपने लिए नहीं है, देश से बढ़ बढ़ के।
आ, जितने लोग देख रहे हैं बाबू सोना सो, सोना मोना टोना के चक्कर में आप लोग ना पड़िए और जो है कि वीर अब्दुल हमीद की तरह बनिए, अपने देश के लिए कुछ करिए ताकि हमारा देश आगे जाए, हमारे देश का नाम आगे बढ़े। और जब नाम आगे आप बढ़ाएंगे तो आपके गांव का भी नाम बढ़ेगा, आपके देश का भी नाम बढ़ेगा। तो आप लोग इससे सीखिए। बाकी लास्ट में देख सकते हैं कि यही एक यही वो टैंक है जो कि वीर अब्दुल हमीद जो है कि दुश्मनों पर इसी से वार करते थे।